सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री का जो पद है वो बहुत गरिमामयी पद है। जस्टिस खन्ना और जस्टिस दत्ता की अदालत ने कहा कि जब तक ये मामला वहां चलेगा, वहां सुनवाई होगी, तब तक हम उनको एंटरिम बेल दे रहे हैं। यानी कि ये भी कहा कि 90 दिन तक arvind kejriwal ने बहुत झेल लिया। जस्टिस दत्ता और जस्टिस खन्ना ने कहा कि arvind kejriwal 90 दिन जेल में रह गए, ये बहुत हो गया। हालांकि arvind kejriwal अभी बाहर नहीं आ पाएंगे क्योंकि उन पर सीबीआई का एक और मुकदमा चल रहा है, सीबीआई के एक और मुकदमे में वो अंदर हैं। मैं आपको पहले क्या बताऊं कि जब एक बार राउज एवेन्यू कोर्ट ने जब arvind kejriwal को जमानत दी थी तो उसी चैनल के रिपोर्टर कह रहे थे और वो दिल्ली के मुख्यमंत्री की तुलना कर रहे थे कि जेल के अंदर तो जेब कतरे भी बंद होते हैं, जेल के अंदर तो चोर भी बंद होते हैं। मुझे बड़ा तरस आ रहा था उनकी जो शैली थी बात करने की। दोस्तों नमस्कार। दिल्ली का बहुचर्चित शराब घोटाला, जिसको कि आम आदमी पार्टी तो कथित शराब घोटाला कहती है, जिसको आम आदमी पार्टी कहती है कि मैनिपुलेटेड शराब घोटाला है, और जिसको भारतीय जनता पार्टी दिल्ली के अंदर सदी का सबसे बड़ा घोटाला मानती है, उसको लेकर आज सुप्रीम कोर्ट की एक बड़ी रूलिंग आई। arvind kejriwal के चेहरे पर हंसी की, खुशी की झलक, हालांकि वो जेल में हैं तो पता नहीं लग सकता, लेकिन arvind kejriwal के लिए ये खबर राहत भरी जरूर रही। arvind kejriwal ने जो ईडी ने उनको गिरफ्तार किया था 21 मार्च को, arvind kejriwal ने अपनी गिरफ्तारी को अवैध कहा था कि उनकी गिरफ्तारी अवैध है। arvind kejriwal ने कहा था कि उनको गलत तरीके से गिरफ्तार किया गया है। मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए था। जो ग्रीष्मकालीन अवकाश हुआ उस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने उस पर सुनवाई की और फैसला उसका पेंडिंग रख लिया। आज जस्टिस संजीव खन्ना और जस्टिस दत्ता ने, उनकी जो डबल बेंच थी, 3 मिनट के अंदर उस पर अपना आदेश सुना दिया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री का जो पद है वो बहुत गरिमामयी पद है, और उन्होंने कहा कि जो धारा थी पीएमएलए की, जिसके अंदर की आईओ को गिरफ्तारी की अनुमति तो मिलती है, लेकिन आईओ को यह भी देखना होता है कि गिरफ्तारी जरूरी है या नहीं। और उस सारे मामले को लेकर, क्योंकि ये सारा मामला जो दिल्ली का शराब घोटाला है, ना हम इसको कथित कहेंगे ना हम इसको मैनिपुलेटेड कहेंगे, अदालत के अंदर ये लंबित है, जांच चल रही है और जांच इसकी चल रही है 2022 से। आज इस मामले में जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला दिया और सुप्रीम कोर्ट की डबल बेंच ने, यानी कि जस्टिस खन्ना और जस्टिस दत्ता की बेंच ने कहा कि हम इस मामले को माननीय मुख्य न्यायाधीश के समक्ष प्रस्तुत करते हुए इसे अगली बेंच के लिए ट्रांसफ़र करते हैं कि इस पर अब बड़ी बेंच सुनवाई करे। अब वो जो बड़ी बेंच जो बनेगी, जिसमें तीन सदस्यीय बेंच होंगी, जिसमें तीन न्यायाधीश होंगे, तीन जस्टिस होंगे, उनकी नियुक्ति करेगा माननीय न्यायाधीश, उसकी नियुक्ति करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के chief justice D Y Chandrachud Singh. उस पर न्यायाधीशों की नियुक्ति होगी और फिर ये मामला सारा वहाँ जाएगा। जस्टिस खन्ना और जस्टिस दत्ता की अदालत ने कहा कि जब तक ये मामला वहाँ चलेगा, वहाँ सुनवाई होगी, तब तक हम उनको एंटरिम बेल दे रहे हैं। यानी कि ये भी कहा कि 90 दिन तक arvind kejriwal ने बहुत झेल लिया। दोस्तों, जो कुछ फैसले में कहा जाता है, जो लिखा जाता है, उन सब के कहीं ना कहीं अर्थ होते हैं। हर बात का मायने होते हैं, हर बात का कोई ना कोई जब जस्टिस अपने फैसले में लिखा करते हैं, जब न्यायाधीश अपना फैसला दिया करते हैं तो उनके एक एक शब्द पर गौर करने वाली बात होती है। और जस्टिस दत्ता और जस्टिस खन्ना ने कहा कि arvind kejriwal 90 दिन जेल में रह गए, ये बहुत हो गया। यानी कि कहीं ना कहीं कोर्ट ने भी माना, जिन arvind kejriwal को ईडी के इसी मामले में पीएमएलए के अंदर जिन arvind kejriwal को जमानत दे दी थी राउज एवेन्यू कोर्ट ने, राउज एवेन्यू कोर्ट के ने उसको जमानत, arvind kejriwal को जमानत दी थी, जिनके खिलाफ चले गई थी ईडी हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट ने उस जमानत पर स्टे लगा दिया, स्थगित कर दिया, जमानत को एक तरह से निरस्त कर दिया। arvind kejriwal ने इस मामले को लेकर यह कहा था कि ये उनके साथ में एक तरह से प्रतिकार यानी कि बदले की भावना से कार्रवाई की जा रही है। और अब सुप्रीम कोर्ट ने आज जब ये कहा कि हम जब तक इस पर वो बड़ी जो बेंच होगी उसके अंदर जब तक इसमें सुनवाई चलेगी, यानी कि इसका मतलब आप ये मान लें कि सुनवाई चलेगी, सुनवाई के बाद फैसला आएगा, फैसले में arvind kejriwal दोषी होंगे या निर्दोष होंगे। अगर दोषी होंगे तो उनको सजा होगी, निर्दोष होंगे तो उनको एंटरिम बेल पे आज ही सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया। हालाँकि arvind kejriwal अभी बाहर नहीं आ पाएँगे क्योंकि उन पर सीबीआई का एक और मुकदमा चल रहा है, सीबीआई के एक और मुकदमे में वो अंदर हैं। दोस्तों, इसके अंदर भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के अंदर इस सारे मामले में भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी के बीच तो जो चला वो चला, लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि arvind kejriwal का और आम आदमी पार्टी का और दिल्ली का जो ये शराब घोटाला है, अगर मैं ये कहूँ कि इसके अंदर मीडिया भी एक पार्टी बना हुआ था। आज जब arvind kejriwal को जमानत मिली तो अपने आप में एक बहुचर्चित न्यूज़ चैनल पर मैं सुबह देख रहा था, नाम लेना नहीं चाहेंगे किसी का भी, और उसके जो पत्रकार थे, एक पहले और शर्मा जी और दूसरे बाद में जो बोल रहे थे, उनका अंदाज ऐसा होता है जैसे वो तो गिल्टी मान चुके हैं कि अरविंद केजरीवाल दोषी हैं ही हैं। जैसे उन्होंने सोच रखा है कि आम आदमी पार्टी सारे मामले में इस शराब घोटाले के अंदर अदालत तो फैसला जब देगी तब देगी, लेकिन वो तो सोच चुके हैं कि वो दोषी हैं। मैं आपको पहले क्या बताऊं कि जब एक बार राउज एवेन्यू कोर्ट ने जब अरविंद केजरीवाल को जमानत दी थी तो उसी चैनल के रिपोर्टर कह रहे थे और वो दिल्ली के मुख्यमंत्री की तुलना कर रहे थे कि जेल के अंदर तो जेब कतरे भी बंद होते हैं, जेल के अंदर तो चोर भी बंद होते हैं। मुझे बड़ा तरस आ रहा था उनकी जो शैली थी बात करने की। आखिर किसी भी व्यक्ति को यह अधिकार कहां से मिल गया? चाहे वो कोई कितना ही बड़ा जर्नलिस्ट क्यों ना हो, उनको कहां से अधिकार मिल गया कि वो अदालत अपना ट्रायल चलाए लेकिन मीडिया अपना ट्रायल पहले चलाता रहे? और ये कई मामलों में हो रहा है। आप देखें तो इससे पहले जब हेमंत सोरेन जेल में गए थे तो इसी चैनल के एक कथित जो एंकर हैं, बड़े एंकर, वो रात को उस दिन बोल रहे थे कि क्योंकि हेमंत सोरेन तो जंगलों में रहने वाले आदमी हैं, आज वो वापस वहां पहुंच गए। हालांकि उस मामले में हेमंत सोरेन ने और उनकी पार्टी ने उन एंकर महोदय पर मुकदमा भी लिखवाया उसके अंदर। लेकिन बात यही आ जाती है कि आज जो अदालत का, माननीय अदालत का जो भी फैसला होता है वो सभी को शिरोधार्य होता है, सभी को उस पर अमल करना होता है, सभी को उस फैसले को मानना होता है। अरविंद केजरीवाल को आज राहत मिली, जितनी बड़ी राहत है वो छोटी या बड़ी, लेकिन मैं तो ये मानता हूं कि पीएमएलए एक्ट जिसके अंदर की जमानत बड़ी मुश्किल से मिला करती है, उस मामले में अरविंद केजरीवाल को एक बार तो राउज एवेन्यू कोर्ट ने जमानत दे दी और राउज एवेन्यू कोर्ट की जो जस्टिस थी न्याय बिंदु, उन्होंने कहा कि इसके अंदर मुझे कुछ लगता ही नहीं, और उन्होंने तो यहां तक कह दिया था कि ईडी का ये सारा मामला पक्षपातपूर्ण लगता है। उन्होंने ये भी कहा कि इसके अंदर कहीं भी धन शोधन की बात कहीं सामने नहीं आती। और उसके बाद में आज सुप्रीम कोर्ट ने तो अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी पर ही एक तरह से, जिसमें अरविंद केजरीवाल ने खुद कहा था कि उनकी गिरफ्तारी अवैध है, सुप्रीम कोर्ट की जो डबल बेंच जस्टिस खन्ना और जस्टिस दत्ता की अदालत ने एक तरह से ईडी की कार्रवाई पर क्वेश्चन मार्क लगा दिया उनको एंटरिम बेल देते हुए, और यह कहा कि जब तक इसको जो बड़ी बेंच सुने, ये उनका फैसला है कि वो हमारे बेंच को रखें या पलट भी दें, लेकिन उन्होंने एंटरिम बेल दे दी और ये कह दिया कि ये जब बड़ी बेंच के अंदर यानी कि जो ट्रिपल जज, तो तीन न्यायाधीश तीन जस्टिस बैठेंगे, जिनकी नियुक्ति अभी होनी बाकी है कि उनमें कौन-कौन से नाम होंगे, वो जब इस पर सुनवाई करें तो जब तक सुनवाई हो, तो इसका मतलब यही होता है कि मुकदमे की सुनवाई जब तक होगी, यानी कि मुकदमे को जब तक सुना जाएगा तब तक के लिए हमने जमानत दे दी। कोई टाइम बाउंड नहीं हुआ, कोई इलाज के लिए किसी और किसी और बहाने से नहीं दी गई। सीधा कहा गया कि जब तक इसका मामले की सुनवाई हो बड़ी बेंच जिसके अंदर तीन न्यायाधीश जस्टिस बैठे, जब तक इस मामले की सुनवाई करें तब तक arvind kejriwal को हम अंतरिम जमानत देते हैं। और वो मैंने आपको बता ही दिया कि अभी arvind kejriwal बाहर तो नहीं आ पाएंगे, बाहर तो तभी आएंगे जब उन पे सीबीआई वाला जो मामला है उसके अंदर वो हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट से जहां से भी उनको अगर कोई राहत मिलेगी तो बाहर आ पाएंगे। लेकिन ये जरूर है कि आज का जो मामला था, जो ईडी की गिरफ्तारी थी, जो धन शोधन का पीएमएलए का मामला था, जिसको पहले राउज एवेन्यू कोर्ट यानी कि जो निचली अदालत ने माना कि वो पक्षपातपूर्ण था और उन्होंने arvind kejriwal को एक लाख के मुचलके पे जमानत दे दी थी, और आज सुप्रीम कोर्ट ने उस गिरफ्तारी पर ही, मैं फिर दोहरा रहा हूं, एक तरह से क्वेश्चन मार्क लगा दिया, प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया, सवालिया निशान लगा दिया। दोस्तों, दो साल से दिल्ली का ये शराब घोटाला चल रहा है। इसके अंदर दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया जेल में है, arvind kejriwal इसमें जेल में है, कई और अधिकारियों और नेताओं पर इस पर तलवार लटक रही है। के कविता भी इसमें जेल में है जो केसीआर की बेटी हैं, और बड़े तमाम इसके अंदर कई नाम ऐसे हैं। सातवीं सप्लीमेंट्री जो चार्जशीट चालान पेश कर चुकी है सात सात बार, हर बार सप्लीमेंट्री चालान दे दिया जाता है ईडी के द्वारा, और अब उसके अंदर आज सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला। और दूसरी बात दोस्तों एक और होगी, नब्बे दिन से दिल्ली के मुख्यमंत्री जेल में हैं और इस समय दिल्ली के अंदर आप पिछले दिनों देखें तो पहले पेयजल का संकट था, उसके बाद दिल्ली में अभी हाल ही में जो बारिश का मानसून का मौसम है, हालांकि ये पूरे देश के अंदर और पूरे विश्व के कई देशों के अंदर आप देखते होंगे मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, डिजिटल मीडिया में, प्रिंट मीडिया में कि किस प्रकार से मुसीबत आ जाती है जब बारिश होती है। लेकिन दिल्ली के मसले को लेकर यूं कहा जाएगा कि जब सरकार ही इतने डर में होगी, जब सरकार जेल में पड़ी होगी, सरकार पर तलवार लटकी होगी, सरकार के जो नेता अधिकारी, सरकार के मंत्री, मुख्यमंत्री हमेशा ये सोचते रहते होंगे कि अब कौन से केस में जेल में डाल दिया जाए, तो आखिर फिर वो सरकार चल कैसे पाएगी। और आज इसके अंदर जो सुप्रीम कोर्ट ने एक बात और कही, उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal पर एक और बात कही कि वो निर्देश नहीं दे सकते। ये arvind kejriwal के अपने विवेक पर निर्भर है। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस खन्ना और जस्टिस दत्ता ने यह कहा कि वो किसी मंत्री या मुख्यमंत्री को यह आदेश नहीं दे सकते कि वो अपने पद पर बने रहें या ना रहें। जस्टिस खन्ना और दत्ता ने यह कहा कि ये arvind kejriwal खुद तय करें कि उन्हें मुख्यमंत्री के पद पर रहना है या नहीं। इसमें भी विरोधाभास हो सकता है, इसके अंदर भी तमाम प्रकार की बातें हो सकती हैं, लेकिन अगर दो साल के बाद में और इसमें भी और जब तक सुनवाई चलेगी, अगर इन सब मामलों में ये तमाम जो नेता हैं अगर ये निर्दोष करार दे दिए जाते हैं, अगर अदालत की जब सारे सुनवाई होने के बाद में जब फैसला आएगा और इन फैसलों के अंदर इनको निर्दोष करार दे दिया जाता है, तो फिर इन नेताओं का, खासकर arvind kejriwal का, मनीष सिसोदिया का, या आज सत्येंद्र जैन पर भी मसले तो और भी हैं, लेकिन उन पर भी कहीं शराब घोटाले की छाया भी जरूर है।
और तमाम नेताओं पर जो अंदर जेल में जा चुके हैं और जो जेल से संजय सिंह की जमानत मिल चुकी है, संजय सिंह भी लंबा समय जेल में रहे, तो आखिर इन लोगों का इतने समय का, जितना समय उनको जेल में रहना पड़ा, जिसके अंदर की ईडी और सीबीआई की तरफ से जब जब उनको, आप देख सकते हैं कि 20 जून को जो राउज एवेन्यू कोर्ट ने जमानत दी, तो जमानत का आदेश टाइप होने से पहले ही हाई कोर्ट पहुंच गई ईडी उनकी बेल रुकवाने के लिए। और अभी 26 तारीख को, 26 जून को जब फैसला ही आना था, उससे पहले सीबीआई पहुंच गई। अस्सी पिचासी दिन से arvind kejriwal जेल में थे, तब तक तो सी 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 तब तक तो सीबीआई सोई रही, लेकिन जब लगा कि कोई फैसला आ सकता है तो फिर सीबीआई ने गिरफ्तारी डाल दी। यानी कि ये एक प्रकार से, जिसमें arvind kejriwal खुद भी कह रहे थे, एक प्रकार से अब माना जाए तो इसे कहा जा सकता है कि ये राजनीति के अंदर एक पराकाष्ठा है। और हम तो कह रहे हैं कि सारे मामले में जो भी होगा, जब भी फैसला आएगा, जो दोषी होंगे या जो निर्दोष होंगे या इसके अंदर जिस प्रकार का भी निर्णय अदालत का होगा, वो बाद की चर्चा का विषय है। लेकिन जिस प्रकार से सरकारी एजेंसियों पर आरोप लगे और जिस प्रकार से मीडिया, कई मीडिया हाउस, कई मीडिया हाउस खुद पार्टी बनते दिखे इन इस प्रकार के राजनीतिक मामलों में, ये सवालिया निशान कई कई प्रकार के सब पर खड़े करता है। आपने देखा होगा कि arvind kejriwal ने जब वो दिल्ली के हाई कोर्ट में थे तो उस समय भी उन्होंने कहा कि सीबीआई, ईडी और मीडिया मिलकर के उनके गलत बयान प्रस्तुत कर रहा है। यह भी बहुत बड़ी बात थी कि वो बयान कुछ दे रहे हैं अदालत के अंदर और मीडिया में चलाया कुछ और जा रहा है। एक तरह से सनसनी बनाई जाती है, ब्रेकिंग न्यूज चला करके सनसनी दिखाई जाती है। आज समय यह है कि यह भी तय हो कि किस प्रकार का मीडिया ट्रायल किसी भी मामले में किसी भी आरोपी पर हो सकता है या होना चाहिए। खैर, आज जब arvind kejriwal को राहत मिली तो आम आदमी पार्टी ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट एक्स पर arvind kejriwal का तिरंगा लहराते हुए एक फोटो पोस्ट किया और लिखा, सत्यमेव जयते। हालांकि उस पर भी मैं देख रहा था कि कई मीडिया घराने और जो राजनीतिक दलों के लोग उस पर भी कह रहे थे, पर यह समझ नहीं आया कि अगर तिरंगा लहराते हुए कोई व्यक्ति सत्यमेव जयते कह रहा है तो उसको ट्रोल करने की बात कहां से आ गई। भारत का जो तिरंगा है, हमारा तिरंगा झंडा है, हमारी आन बान शान का प्रतीक है, वो लहराना कोई किसी प्रकार का अपराध या किसी प्रकार की उसके अंदर आप ये नहीं सोच सकते कि उन्होंने किसी भी मामले को लेकर के खुद को बड़ा करते हुए दिखाया। और सत्यमेव जयते तो हमेशा रहता ही है, सत्य की जीत तो हमेशा होती ही है, उस पर भी ट्रोल किया जाना तो सवाल वहां भी है। खैर, आज arvind kejriwal के लिए अच्छा दिन था।
arvind kejriwal को आज और दिल्ली के मुख्यमंत्री सहित आम आदमी पार्टी के नेताओं के लिए आज अच्छा दिन था कि उनको सुप्रीम कोर्ट से एक पीएमएलए के मामले में, धन शोधन के मामले में जो arvind kejriwal ने कहा था कि मेरी गिरफ्तारी अवैध है, उसको कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने भी मान लिया और उनको इंटरिम बेल दे दी। वैसे आपको क्या लगता है कि आगे इसके अंदर और क्या हो सकता है? हालांकि मामला अदालती है, अदालत के अंदर इसकी सारी अभी सुनवाई होनी है, लेकिन ये जरूर है कि क्या आपको भी लगता है कि सारे मामले में कहीं राजनीति हो रही है? क्या ये मामला राजनीति से प्रेरित है? और अगर ऐसा है तो क्या फिर ये खासकर दिल्ली की जनता के हकों का शोषण नहीं है, दिल्ली की जनता के हकों पर कहीं ना कहीं कुठाराघात नहीं है जब चुनी हुई सरकार को इस प्रकार से किया जाएगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।